गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel MCSA academy में। फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आप लोगों की स्टडी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी और आप लोग ईमानदारी पूर्वक अपने स्टडी को टाइम दे रहे होंगे। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को जो साइंस का सेगमेंट हमने स्टार्ट कराया है वो बहुत अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा, उसके सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो रहे होंगे। आप लोग ऐसे ही ईमानदारी और मेहनत से अपना कर्मठता के साथ अपनी पढ़ाई को जारी रखिए और जो वीडियोस आपको मिल रहे हैं, डिटेल वीडियो, उसके साथ ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के जो वीडियोस मिल रहे हैं वो सब कुछ आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी आपके लिए उपयोगी होने वाला है। तो इस नाते देखते रहिए सब लोग। सभी सब्जेक्ट्स की जो क्लासेज आपको प्रोवाइड की जा रही हैं एक बहुत सिस्टमेटिक वे से, क्रमबद्ध तरीके से दी जा रही हैं आपको क्लासेस। तो अगर आपने ईमानदारी पूर्वक इस पर काम किया, यानी क्लासेस को अपने टाइम टू टाइम रिवीजन करते रहे, तो निश्चित तौर से आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस आपको दो चार महीने के अंदर ही दिखाई दिखने लगेगा। तो अपनी मेहनत को बहुत अच्छे तरीके से जारी रखिए, क्योंकि यही एक प्लेटफॉर्म आपका है जो इस पर एक सिस्टमेटिक वे से पूरी संसाधन उपलब्ध कराए जा रहे हैं और एक चैप्टर वाइज सीक्वेंस में किए जा रहे हैं। तो ये आपको भी पता होगा, आप चैनल पर देखते होंगे कि वहाँ पे वीडियो जो मिल रहे हैं वो बहुत सिस्टमेटिक वे से नहीं हैं, कुछ ही चैप्टर्स की वहाँ पर डिटेल बताई गई है और बाकी सब पेड वीडियोस हैं। अभी तक तो जो हम लोग वीडियो दे रहे हैं वो सभी वीडियो फ्री आपको मिल रहे हैं। तो आप लोग ईमानदारी पूर्वक पढ़िए, जिससे कि हम लोगों की भी मेहनत एक सार्थक रूप ले सके और एक अच्छा परफॉर्मेंस हो सके। और हाँ, आप लोगों से एक आग्रह है कि अगर हो सके तो ये वीडियो आप सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी इसको प्रोवाइड कराइए और जितना हो सके अपने मैक्सिमम लोगों को शेयर करिए वीडियोस को। ये आप लोगों का योगदान हमारे लिए इतना ही बहुत काफ़ी है। तो आइए दोस्तों, अपने मूल विषय पे आते हैं। हम लोग ज्योग्राफी में नेचुरल वेजिटेशन के बारे में पढ़ रहे थे, यानी प्राकृतिक वनस्पतियों के बारे में, और ये आज हमारा लास्ट वीडियो है। उम्मीद करता हूं कि प्राकृतिक वनस्पतियों से संबंधित जितने भी क्लासेज आपने की हैं वो सभी कुछ आपके अच्छे से समझ में आई होंगी और टॉपिक को एक अच्छी पकड़ आपकी टॉपिक पे बनी हुई होगी। ठीक है दोस्तों, तो आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज के आ, जो आपका टॉपिक है उसमें क्या क्वेश्चंस आपके लिए हैं जो आपके एग्जाम के में आपकी कितनी मदद कर पाएंगे। आइए स्टार्ट करता हूँ। पहला वीडियो आप क्लास देखिए। पहला क्वेश्चन आपका है, आज की क्लास का पहला क्लास क्वेश्चन है आपका, मानसूनी वनों की लकड़ियों के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है, ये आपको बताना है। मानसूनी लकड़ियों के बारे में कौन सा कथन आपका करेक्ट नहीं है, ये आपको बताना है। कह रहा है पहला, सागौन, यह तमिलनाडु, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम पश्चिमी घाट, नीलगिरी की पहाड़ियों की निचली ढालों तथा उड़ीसा में पाया जाता है। इसका मुख्य क्षेत्र महाराष्ट्र का उत्तरी कन्नड़ तथा मध्य प्रदेश है। इसका प्रयोग रेल के डिब्बों डिब्बे, फर्नीचर, दरवाजे, जहाज आदि बनाने में किया जाता है। इसका कुल क्षेत्रफल सत्तावन हज़ार दो सौ सोलह वर्ग किलोमीटर है। ये बता रहा है सागौन के बारे में और पूछा गया है आपसे क्वेश्चन में कि कौन सा सत्य नहीं है, तो आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा कि सत्य नहीं है। तो यहाँ पर जितनी भी बातें बताई हैं आप अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा।
जवाब उसी आधार पर दीजिएगा कि क्या ये तथ्य सभी करेक्ट हैं या नहीं करेक्ट हैं आपके। दूसरा देखिएगा, मैं अभी डिटेल आंसर आपको बताऊंगा, आप तब तक अपना प्रयास जारी रखें। साल वृक्ष के बारे में बता रहा है, यह हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा घाटी से लेकर असम में नौगांव जिले, नौगांव जिले, हिमाचल प्रदेश के निचले ढालों तथा तराई के भागों में एवं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, असम, छोटा नागपुर पठार, मध्य प्रदेश, उत्तरी तमिलनाडु और उड़ीसा में फैले हैं। इनका कुल क्षेत्रफल एक लाख छः हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर है। ये आंकड़ा है साल वृक्ष के बारे में, तो क्या ये करेक्ट है या नहीं करेक्ट है, ये आपको बताना है। चलिए तीसरे ऑप्शन पे आते हैं, चंदन वृक्ष के बारे में बता रहा है। कह रहे हैं यह मुख्यतः दक्षिणी भारत के शुष्क भागों में, मूल रूप से कर्नाटक, तमिलनाडु में पाया जाता है। इसका रंग पीला और भूरा होता है। चंदन वृक्ष के बारे में हो रही है बात। इनमें से तेज सुगंध आती है, इसी कारण इसका मूल्य और महत्व अधिक है। तो ये तीसरा स्टेटमेंट था चंदन वृक्ष को लेकर के आपका। और चौथा है सुंदरी वृक्ष से रिलेटेड। यह कह रहे हैं यह सभी नदियों द्वारा बनाई गई डेल्टाओं में बहुतायत में होता है। इसकी लकड़ी कठोर और ठोस होती है। इसमें ना नामेज कुर्सियाँ, नामेज कुर्सियाँ नहीं होना चाहिए, इसमें सुगंध आती है और इससे क्या है जो है मूल्यवान कुर्सियाँ मेज बनाई जाते हैं, ये चीज़ें हो जाती। तो इससे नामेज, ये नामेज नहीं, यहाँ मेज होना चाहिए, यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। इससे इससे मेज कुर्सियाँ खंभे बनाए जाते हैं, ये कह रहा है यहाँ पे। तो देखो भैया सुंदरी वन वृक्ष के बारे में बात कर रहा है, तो सुंदरी वृक्ष का वन का मतलब वृक्ष कहाँ पाए जाएंगे? डेल्टाई क्षेत्रों में पाए जाएंगे, ये तो सही है। लेकिन यहाँ कह रहा है सभी नदियों के डेल्टाई क्षेत्रों में पाए जाएंगे, जो कि ये गलत कह रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो मैदानी क्षेत्रों से जाने वाली डेल्टाई नदियाँ हैं, जो जो डेल्टा का निर्माण करती हैं वहाँ पर बनता है, जो नदियाँ एस्चुरी का निर्माण करती हैं वहाँ पर नहीं बन पाता है ये। तो यहाँ पर सभी के नाते ये गलत हो गया। और ये मेज, कुर्सी और खंभे आदि बनाने बनाए जाते हैं, ये भी तथ्य नहीं है, क्योंकि ये लकड़ियाँ बहुत टेढ़ी मेढ़ी और मजबूत किस्म की होती हैं, तो इससे ये नहीं होता है। देखिए यहाँ पे लिखा है ना, लकड़ी कठोर और ठोस होती है, इसे नाव वगैरह बनाने में प्रयोग में जाता है क्योंकि ये पानी सोखता नहीं है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया है। बाकी सभी स्टेटमेंट जो दिए गए हैं दोस्तों, चूंकि इसमें पूछा है कि कौन सा सत्य नहीं है, तो सभी स्टेटमेंट सही है, वही एक गलत है। और इस डिटेल को आप बहुत भली बात अपने दिमाग में रख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। जो बताया है कि यहाँ पर सागौन वृक्ष के बारे में, सागौन वृक्ष के बारे में वो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ये तमिलनाडु, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिमी घाट, नीलगिरी पहाड़ियों में निचले ढालू तथा उड़ीसा में पाए जाते हैं, ये बिल्कुल सही है। इसका मुख्य क्षेत्र महाराष्ट्र के उत्तरी कन्नड़, मध्य प्रदेश में है। इसका प्रमुख प्रयोग रेल डिब्बों में फर्नीचर और दरवाजे, जहाज आदि बनाने में किया जाता है, बिल्कुल सही है सागौन वृक्ष के बारे में जो कह रहे हैं। साल के बारे में जो बताया इन्होंने, ये भी सही है। यह हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा घाटी से लेकर असम में नौगांव जिले, हिमाचल प्रदेश के निचले ढालों तराई के भागों में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, असम, छोटा नागपुर पठार, मध्य प्रदेश, उत्तरी तमिलनाडु और उड़ीसा में फैले हुए हैं। इनका कुल जो विस्तार है वो एक लाख छः हज़ार, एक लाख छाछठ सौ कह सकते हैं या एक लाख छः हज़ार छः सौ आप किलोमीटर में विस्तृत है। ये बिल्कुल सही बात यहाँ पे कही गई है। और तीसरा जो चंदन के वृक्ष से लेकर रिलेटेड बातें जो कही गई हैं वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और सुगंध आती है और इसका रंग जो पीला और भूरा होता है, ये बिल्कुल सही बात है। दक्षिण भारत में शुष्क क्षेत्रों में वीरप्पन का नाम आपने सुना होगा। वो क्या करते थे, वीरप्पन वीरप्पन वो कर्नाटका, केरला जो है तमिलनाडु और कर्नाटका की सीमा सीमा में रह करके इन तीनों राज्यों की जो सीमाएं हैं, यानी कि कर्नाटका की, केरला, तमिलनाडु की और केरला की जो सीमा है, सीमावर्ती क्षेत्रों में रहते थे और भ्रमित करके इस पुलिस को, मतलब कर्नाटका की पुलिस को भ्रमित करते थे तो भाग करके चले जाते थे वो तमिलनाडु में, और तमिलनाडु की पुलिस जो को भ्रमित करके केरला में चले जाते थे। तो ये इस तरह से एक सीक्वेंस उनका बना रहता था और बहुत बड़ा तस्कर आदमी था वो, ठीक है, वीरप्पन। तो उनके बारे में मूवी भी बनी है, आपने देखा होगा जो पुष्पा करके वो आता है मूवी में, जो हीरो का नाम, वो सिर्फ इसी पर वीरप्पन पे ही बेस्ड वो मूवी है। तो ये वृक्ष वहाँ के क्षेत्रों में, जंगलों में बड़े बहुत आयत में पाए जाते हैं दोस्तों। तो ये तो बात कुछ थोड़ी सी आपकी लिए थी जो कि मैंने बता दी। और तीसरा आपका गलत है, चौथा ऑप्शन आपका गलत है, बाकी सभी सही हैं दोस्तों, ठीक है, यही गलत होगा आपका। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। कह रहे हैं आबनूस यह गहरे काले रंग की कठोर टिकाऊ लकड़ी है, ठीक है। आबनूस के बारे में कह रहा है यह गहरे काले रंग की कठोर कठोर टिकाऊ लकड़ी हो, होती है। यह पश्चिमी घाट के वनों तथा असम में पाई जाती है। इसका प्रयोग फर्नीचर, छड़ियों और छतरियों के दस्ते बनाने में होता है। तो ये बात कह रही है, कही जा रही है आबनूस के बारे में। तो ये बात देखिए सही है कि गलत है, आप बताइए जल्दी से। यह एक मुलायम लकड़ी होती है। हल्दू, हल्दू के बारे में कह रहा है ये कि मुलायम लकड़ी होती है। और पूछ कह रहा है कि जो खिलौना बना बनाते हैं, बनाने तथा नक्काशी करने में की जाती है। तो ये आपका स्टेटमेंट देखिए, कह रहा है यह एक मुलायम लकड़ी होती है। जी नहीं, यह एक कठोर और टिकाऊ लकड़ी होती है। तो यह मुलायम नहीं होती है हल्दू, ये कठिन, आपका यहाँ पे ऑप्शन गलत हो जाएगा ये कि ये कठिन मतलब जो मुलायम लकड़ी नहीं होती, कठोर लकड़ी होती है। और नक्काशी के प्रयोग में जो है कि खिलौने बनाने नक्काशी में किया जाता है। ये कठोर और टिकाऊ, ये एक मुलायम लकड़ी होती है जो कि खिलौना बनाने में की जाती है। कठोर और टिकाऊ लकड़ी होती है, मुलायम लकड़ी नहीं होती है यार। ये ये है कि नक्काशी और खिलौना बनाने में किया जाता है, तो इस तरह से गलत हो जाएगा। मैं उसका डिटेल पूरा आपको बता दे रहा हूँ कि ये जान लीजिए एक कठोर लकड़ी होती है। यहाँ पर क्या मुलायम लिखा है ना, कठोर लकड़ी होती है, कठोर। खिलौना वगैरह बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है और कठोर एवं टिकाऊ होती है, टिकाऊ।
इसका प्रयोग होता है खिलौना और नक्काशी की चीज़ें बनाने में इसका प्रयोग होता है, ये तो बिल्कुल सत्य स्टेटमेंट है। लेकिन ये कठोर होती, मुलायम होती है, ये नहीं है, कठोर होती है और टिकाऊ लकड़ी होती है, ठीक है। और आबनूस के बारे में जो कहा है इन्होंने, चलिए मैं बता दे रहा हूँ यहीं पे, गहरे काले रंग की, काले रंग की जो है कठोर और टिकाऊ लकड़ी होती है। जी हाँ, बिल्कुल सही यहाँ पर बात कही गई यहाँ तक। तमिलनाडु के वनों और असम में पाई जाती है ये लड़की लकड़ी। तो जी हाँ, यहाँ पर जो आप देखेंगे पश्चिमी घाट, तमिलनाडु नहीं कह रहा, सॉरी, पश्चिमी घाट और असम के क्षेत्रों में पाई जाती है, बिल्कुल सही यहाँ तक स्टेटमेंट है। इसका प्रयोग फर्नीचर और छतरी छड़ियों में बनाने में, छतरी और छड़ियों में बनाने में, फर्नीचर छड़ियों और छतरियों के दस्ते बनाने में प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल आपका करेक्ट है, दूसरा आपका अनकरेक्ट है, गलत है। तीसरा देखते हैं पलाश के बारे में क्या कह रहा है। यह दक्षिण पूर्वी राजस्थान तो छोटा नागपुर पठार पर उग, पर उगता है, इसकी पत्तियों पर लाख के कीड़े पाले जाते हैं, ये बात कह रहा है इसके पलाश के बारे में तो कह रहा है, तो ये बिल्कुल सही बात कह रहा है यहाँ पर। फिर आप बात कर रहे हैं अर्जुन के वृक्ष के बारे में, ये क्या कह रहा है, एक कठोर तथा भारी भारी लकड़ी है जो कि गाड़ियों तथा कृषि उपकरणों के में प्रयुक्त होती है, तो ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इस तरह से आपका केवल दूसरा स्टेटमेंट गलत है दोस्तों, बाकी सभी आपके सही हैं। तो यहाँ पर पहला, तीसरा और चौथे का जो ऑप्शन होगा वो सही हो जाएगा। पहला, तीसरे, चौथे का कोई ऑप्शन ही नहीं है, पहला, तीसरे, चौथे का ऑप्शन आप इसको बना लीजिए, पहला, तीसरा और चौथे का ऑप्शन, ठीक है। तो अब इस आधार पर ये करेक्ट हो जाएगा। और हाँ, एक बात जान लीजिए कि अगर यहाँ कह रहा है मुलायम लकड़ी होती है, यही चीज़ अगर इसमें बदल दी गई होती है, कठोर एवं टिकाऊ कह दिया गया होता, कठोर टिकाऊ अगर लकड़ी कही गई होती तो ये सही हो जाता, तो सभी का ऑप्शन फिर यहाँ करेक्ट हो जाता, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। कह रहे हैं दोस्तों पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी में, पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी में मुख्य वृक्षों में कौन शामिल नहीं है, ये आपको बताना है कि कौन से वृक्ष इसमें शामिल नहीं है। शीतोष्ण पेटी में जोन में कौन से वृक्ष नहीं शामिल हैं। चलिए पहले में देखते हैं दोस्तों, कह रहे हैं यहाँ पे देवदार, ओक और स्प्रूस, ये क्या है, शामिल है कि नहीं? बिल्कुल शामिल है। यहाँ पर आपके जस्ट मिनट, हाँ, कह रहे हैं ओके, कह रहे हैं पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी में के प्रमुख वृक्षों में कौन शामिल नहीं है, तो देवदार, ओक और स्प्रूस ये शामिल है दोस्तों, ये बिल्कुल सही आपका है। फिर कह रहा है फर, फिर बर्च, टेस्टनट, ये वृक्ष कह रहा है बर्च, फर, टेस्टनट, ये बिल्कुल है आपका सही है। फिर इसमें कह रहा है आपका मोबनी, सागौन, आबनूस, ये इसके बारे में कह रहा है कि ये हैं कि नहीं है आपके, तो ये बिल्कुल नहीं है दोस्तों, उपयुक्त में से कोई नहीं जो कह रहा है, ये आपका यहाँ पर जो स्टेटमेंट दे रहा है कि उपयुक्त में से कोई नहीं, ये नहीं होगा। तो इसमें पूछा क्या था क्वेश्चन में, आपको पूछा है तो कौन से वृक्ष शामिल नहीं है, तो शामिल नहीं है तो यही दोस्तों हो जाएगा आपका महोगनी, सागौन और आबनूस, ये शामिल नहीं है, बाकी सभी शामिल आपके हैं, ठीक है। यही शामिल नहीं है, केवल तीसरा ऑप्शन नहीं शामिल है, बाकी सभी शामिल हैं दोस्तों। तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर जो आपको बात बताई गई है कि महोगनी और सागौन और आबनूस जो है ये इसके हिमालयी वृक्ष नहीं है, शीतोष्ण पेटी के बीच पेटी के वृक्ष नहीं है ये, बल्कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन वनों के वृक्ष हैं आपको, ठीक है। तो ये चीज़ें थी आपकी। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। फोर नंबर क्वेश्चन कह रहे हैं उष्णकटिबंधीय आर्द्र वनों में प्राणियों और पादपों की सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, इसका मुख्य कारण क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन ये भी है आपका दोस्तों, ये क्वेश्चन एग्जाम में आपको कई बार पूछा है। उष्णकटिबंधीय आर्द्र वनों में कह रहा है उष्णकटिबंधीय आर्द्र वनों में प्राणियों और पादपों की सर्वाधिक, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, इसका मुख्य कारण जो है, मुख्य रूप से क्या कारण है इसका? तो कह रहा है आपका अधिक वर्षा, दूसरा कह रहा है उच्च तापमान, तीसरा कह रहा है अधिक वर्षा एवं उच्च तापमान, और चतुर्थ चतुर्थ ऑप्शन में है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए क्या है उष्णकटिबंधीय आर्द्र वर्षा वनों में क्या होता है, पानी खूब बरसता है और तापमान खूब ज़्यादा रहता है दोस्तों। तो यहाँ पर अधिक वर्षा उच्च तापमान ही ऑप्शन सही हो जाएगा, तो आपका third four option right answer होगा यहाँ पे। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन कह रहे हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला ऑप्शन है टेक्टस वृक्ष है जो हिमालय में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। टेक्टस वृक्ष है जो हिमालय में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, बिल्कुल सही बात यहाँ पर कही गई है। टेक्टस वृक्ष जो है हिमालय में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, सही है। फिर और कह रहे, क्या कह रहे हैं, और रेड रेड डाटा बुक में सूचीबद्ध है और बद्ध है, बद्ध है। इसके बाद यहाँ पे बद्ध है, ये सेंटेंस थोड़ा सा गलत है। टेक्सॉल नामक औषधि प्राप्त की जाती है जो पार्किंसन रोग में प्रभावी होती है, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर भी ये भी तथ्य नहीं ठीक है। रेड डाटा बुक में सूचीबद्ध है, टेक्सास नामक औषधि प्राप्त की जाती है, इससे टेक्टस वृक्ष से टेक्स टेक्टस वृक्ष से टेक्स टेक्सॉल टैक्सोल जो है औषधि पाई जाती है जो कि पार्किंसन रोग में सहयोगी होती है। तो ये क्वेश्चन आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, ये बायो के क्वेश्चन में बना के पूछ लेता है साइंस में, तो आपको इतना बिल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए दोस्तों। ये भी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है।
फिर अगला कह रहे हैं नम भूमि, नम भूमियों के संरक्षण से संबंधित रामसर सम्मेलन 2 फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हुआ। रामसर ईरान में स्थित एक नगर है जहां पर सम्मेलन सर्वप्रथम संपन्न हुआ था। तो जी हाँ, बिल्कुल इतनी बात बिल्कुल सही यहाँ पे बताई गई है। और फिर चौथा ऑप्शन कह रहा है यूएनओ द्वारा, यूएनओ द्वारा 2012 को अंतर्राष्ट्रीय वन वर्ष घोषित किया गया था। नहीं भाई, 2012 नहीं, 2011 को अंतर्राष्ट्रीय वन वर्ष घोषित किया गया था यूएनओ द्वारा। तो ये स्टेटमेंट आपका गलत है, बाकी सभी सही है। तो फोर नंबर ऑप्शन आप अगर 2011 कर देंगे तो सभी सही हो जाएंगे। तो इस आधार पे देखिए पहला दूसरा तीसरे का जो ऑप्शन होगा वही करेक्ट हो जाएगा। सी ऑप्शन में ये दिया हुआ है तो ये आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका। सिक्स नंबर क्वेश्चन में आपके आ रहे हैं जिसमें पूछा जा रहा है आपसे हिमालयी सदाबहार वृक्ष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं, ये बताना है आपको। हिमालयी सदाबहार वृक्षों के बारे में कह रहा है कौन सा कथन है। यहाँ कह रहा है कैंसर रोधी दवाएं बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। हिमालयी सदाबहार वनों के जो वृक्ष है उनका कैंसर की दवाई बनाने में प्रयोग किया जाता है, पहला ऑप्शन ये कह रहा है। या पूर्वी हिमालय में नहीं पाई जाती है, कौन से सदाबहार वन पूर्वी हिमालय में नहीं पाई जाती है, तो ये तो ऑप्शन बिल्कुल गलत है, पाया जाता है दोस्तों। और जहाँ तक बात कह रहा है कैंसर रोधी दवाओं बनाने में किया जा रहा है, तो जी हाँ, तालिस पत्र एक वृक्ष होता है। क्या होता है? तालिस पत्र नामक एक वृक्ष होता है जिसके मतलब जो है औषधि से दवाएं बनाई जाती हैं, कैंसर की दवाएं बनाई जाती हैं। ये जो तालिस पत्र वृक्ष है इसकी जो छाल होती है दोस्तों, छाल से, इसके अलावा नुकीले, इसके सभी हिस्से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों, नुकीले हिस्से, ठीक है, टहनियों से, टहनियों जड़ों से, टहनियों जड़ों, इन सभी से दोस्तों क्या बनाया जाता है? टैक्सोल, टैक्सोल, टैक्सोल दवा है एक, टैक्सोल नामक एक रासायनिक यौगिक निकलता है। इसको एक तरह से टैक्सोल जो है, अच्छा पूछ सकता है ये भी क्वेश्चन दोस्तों, टैक्सोल नामक जो है जो रासायनिक, ये रासायनिक यौगिक किस वृक्ष से निकलता है जो कि कैंसर के लिए उपयोगी होता है, तो आपको यहाँ पर बताना होगा तालिस पत्र, तालिस पत्र ये वृक्ष है दोस्तों, पात्र या पत्र, पत्र है वो, पात्र नहीं है, तालिस पत्र, ठीक है, यह मैंने लिखा है इसको, ठीक है। तो तालिस पत्र जो वृक्ष है इससे जो है कौन सा रसायन निकलता है? टैक्सोल नामक रसायन निकलता है। किससे निकलता है? इसकी छाल से, किसके नुकीले हिस्सों से, टहनियों से, जड़ों से टैक्सोल नामक वृक्ष निकलता है, मतलब जो है यौगिक निकलता है, रासायनिक यौगिक निकलता है, जो कि कैंसर के कुछ रोगों के इलाज में यह सफलतापूर्वक औषधि के रूप में प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है दोस्तों।
और ये जान लीजिए कि ये जो औषधि है विश्व में सबसे ज़्यादा बिकने वाला कैंसर रोधी औषधि में इसका प्रयोग किया जाता है। कैंसर की एक तरह से कहिए टैक्सोल जो है एक जो रसायन निकलता है तालिस पत्र से, उसका जो है कैंसर रोधी दवाओं में प्रयोग होता है दोस्तों। तो ये पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा कर रहा है पूर्वी हिमालय में नहीं पाया जाता है, जो कि ये गलत बात कह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर ये कह रहे हैं हिमालय में नहीं पाया जाता है, ठीक है, नहीं पाया जाता है मतलब दोहन के कारण से ये खतरे के लिए बने। और हिमाचल प्रदेश और देखिए यहाँ पर क्या है, जैसे पूर्वी हिमालय में नहीं कहें तो पूर्वी अरुणाचल प्रदेश में भी पाया जाता है। अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश तो कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश कहाँ का हिस्सा है, पूर्वी हिमालय का हिस्सा है, तो यहाँ पाया जाता है, तो ये गलत हो गया इस नाते, ठीक है। सेवन नंबर पर आप चलिए, कह रहे हैं भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में विचार करना है आपको, ठीक है। उष्णकटिबंधीय वनों के बारे में आपको विचार करना है। चलिए बात कर लेते हैं। क्या कह रहा है, यह, यह वन केवल पश्चिमी घाट और तमिलनाडु तक ही सीमित है। यह वन केवल पश्चिमी घाट और तमिलनाडु तक सी-, सीमित है, तो भाई ये क्या ये सत्य बात है कि ये सीमित केवल वहीं तक है? नहीं, ये तो बात बिल्कुल नहीं सही है ये कि ये इनका जो क्षेत्र है वो यहीं तक नहीं सीमित है। अगला दूसरा कह रहा है इन वनों को महोबनी, इन वनों में महोबनी और आबनूस की प्रजातियां शामिल हैं। जी हाँ, इनमें आबनूस की प्रजातियां शामिल हैं, महोबनी और आबनूस की प्रजातियां तो बिल्कुल शामिल है, तो आपको ध्यान रखना होगा। क्या कह रहा है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों के बारे में, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो है उन उष्णकटिबंधीय आदि वनों में जो है पाए जाते हैं जहाँ पर लगभग जान लीजिए 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है, 200 सेंटीमीटर तक की वर्षा होती है और टेम्परेचर आप जानते हैं लगभग 22 डिग्री सेल्सियस के आसपास इन क्षेत्रों में रहता है। तो ये चीज़ यहाँ पर है। और ये जो क्षेत्र पाए जाते हैं ना, ठीक है, इसके अलावा आप कह रहा है इसमें केवल शब्द लगाने के कारण से पश्चिमी घाट और तमिलनाडु के कह रहा है पश्चिमी केवल इन्हीं क्षेत्रों में पाए जाते हैं तो गलत है। इसके अलावा जो है अंडमान निकोबार है, अंडमान निकोबार, ठीक है, इन क्षेत्रों में भी पाया जाता है। लक्षद्वीप में भी कुछ पाया जाता है, लक्षद्वीप में। तो ये क्षेत्र आपके मिलेंगे तो केवल करने के नाते गलत हो गया, अगर कहता वहाँ भी पाया जाता तो सही जाता, केवल के नाते गलत हो जाता। और जब भी कोई एग्जाम में क्वेश्चन में केवल शब्द लगा के कहा जाए तो प्रोबेबिलिटी यही रहती गलत होने की, ठीक है दोस्तों। चलिए तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एट नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपको पर्वतीय वनों में निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति पाई जाती है? पर्वतीय वनों में कौन सी प्रजाति पाई जाती है? पर्वतीय वनों में कह रहा है सिल्वर फर, जूनिपर, रोडोडे, रोडोडेंड्रान, रोडोडेंड्रान जो है ये पाई जाती है। फिर कह रहा है चंदन। तो देखिए पर्वतीय वनों में अगर हम बात करेंगे तो ये तीनों तो पाए जाते हैं दोस्तों, लेकिन यहाँ पे चंदन का जो वृक्ष है वो ये नहीं पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। क्या नहीं पाया जाता है? चंदन का वृक्ष नहीं पाया जाता है।
तो ये थोड़ी सी बात रखनी है। ये क्या कहाँ पे पाया जाता है आपको? ये पश्चिमी घाट के पूर्वी हिस्सों के ढलानों पर ये पाए जाने वाले जो क्षेत्र हैं वहाँ पर पाए जाते हैं और पर्णपाती वनों में पाए जाते हैं। ये हिमालयी प्रजातियों के वनों में नहीं पाए जाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो थोड़ा सा इस बात को ध्यान रखना है आपको कि यहाँ पर उड़ीसा वाले के क्षेत्रों में भी ये पाया जाएगा आपको, पश्चिमी घाट वाले क्षेत्रों में पाया जाएगा, हिमालय की तलहटी वाले क्षेत्र में, पर्वतीय वनों में नहीं पाया जाएगा। तो ये चंदन का वृक्ष, तो यहाँ पर होगा क्या, जो कौन सी प्रजातियाँ सम्मिलित हैं, तो ये तीनों ऊपर की प्रजातियाँ पहले दूसरी तीसरी शामिल हैं। तो ऑप्शन आपका जो भी राइट होगा वो तीसरे नंबर का हो जाएगा, जिसमें तीनों ऑप्शन दिया हुआ है, चौथा नहीं होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारत में उष्णकटिबंधीय कांटेदार वनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। कांटेदार जो वृक्ष होते हैं उनके संदर्भ में प्रश्न पूछ रहे हैं आपसे, चलिए जवाब दीजिए फटाफट दोस्तों। कह रहे हैं कि उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन, ठीक, ये यहाँ पर यह वन 70 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। जहाँ कांटे वाले वन तो वहाँ ही पे पाए जाएंगे, तो ये बिल्कुल ऑप्शन सही है। इन वनों के वृक्षों की जड़ें लंबी होती हैं और नमी प्राप्त करने के लिए मिट्टी में गहराई तक प्रवेश करती हैं, बिल्कुल सही है दोस्तों। तो इस तरह से दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे, यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। टेन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन से कारक अब्लिक घटक भारत में किसी विशेष फल फसल या फसल प्राणी प्रणाली को अपनाने के लिए उत्तरदायी हैं। कौन से कारक हैं जो फसल और फसल प्रणाली को अपनाने के लिए कारक हैं, ठीक है, समझ गए होंगे प्रश्न को आपको। बाहर पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन से कारक या घटक है भारत में किसी विशेष फसल या प्रणाली को अपनाने के लिए उत्तरदायी है। तो पहला कह रहा है भूमि धारण का आकार और प्रकार, जी हाँ, जिस तरह से भूमि होगी उस हिसाब से तो वहाँ की फसल होगी भारत में, तो बिल्कुल सही है ये। खाद्य पदार्थों की घरेलू आवश्यकता, जी हाँ, जो आवश्यकता होती है उस हिसाब से उन्हीं फसलों का तो आप प्रयोग करते हैं, बिल्कुल सही ये भी है। त्यौहार एवं परंपराएँ, त्यौहार एवं परंपराएँ इसका क्या है मतलब, तो त्यौहार और परंपराओं का कह रहा है कि कौन से कारक फसलें अपनाने के लिए उत्तरदायी, बिल्कुल ये भी है। वृष्टिपात है, जी हाँ, जहाँ पर ओला ओला पड़ता है वो भी है, तो ये सभी है आपको यहाँ पर चारों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट दिया है, पांचवा भी दिया है। श्रमिक उपलब्धता, बिल्कुल जी हाँ, देखिए जिसके यहाँ श्रमिक उपलब्धता का बिल्कुल विषय होता है। कुछ फसलें ऐसी होती हैं जिनमें ज़्यादा श्रमिकों की ज़रूरत पड़ती है, तो वो अगर नहीं श्रमिक उतने उपलब्ध हो पा रहे हैं तो वो वहाँ पर फसल नहीं होगी, तो इस हिसाब से पाँचों सही हो जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे सभी यहाँ पे करेक्ट होंगे, उपयुक्त सभी हो जाएगा दोस्तों जो भी ऑप्शन है। चलिए इलेवन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। पहला कह रहा है ये वन, ध्यान रखिएगा, कह रहा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के बारे में कह रहा है, ठीक है। तो कह रहा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक। चलिए कह रहा है ये पूर्वोत्तर राज्यों में हिमालय की तलहटी, पश्चिम घाट के पूर्वी ढालों पर उड़ीसा, झारखंड और छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं। ये पहला इनका ऑप्शन है, तो ये तो बिल्कुल सही है दोस्तों। ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के बारे में जिन क्षेत्रों में आ, ये बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। यहाँ पे हिमालय की तलहटी, पश्चिमी घाट, पूर्वी ढालों और उड़ीसा, झारखंड और छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है।
कह रहा है सिनकोना जिसे कुनैन भी कहते हैं आप, इन वनों में पाए जाने वाला व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण वृक्ष है। तो ये स्टेटमेंट आपको देखना है कि क्या ये सही बात बता रहे हैं सिनकोना वृक्ष के बारे में। सिनकोना वृक्ष के बारे में जो कह रहे हैं ये, तो बताइए आप सही है। पाया जाना वाला व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण वृक्ष है सिनकोना। चलिए देखते हैं आगे। तो क्या कह रहे हैं कि यहाँ पर सिनकोना, कुनैन और इन वनों में पाया जाने वाला व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण वृक्ष है। तो सिनकोना और कुनैन के जो वृक्ष पाए जाते हैं ना, उष्णकटिबंधीय पता पर्णपाती वनों में नहीं दोस्तों, ये सदाबहार सदाबहार वनों में पाए जाते हैं। तो इस कारण से ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में कह रहा है, तो पर्णपाती वनों के संदर्भ में ये तो सही है, ठीक है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के संदर्भ में लिखित कथनों में कौन सही है, तो ये पर्णपाती वन यहाँ सब पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। और इनके जो वृक्ष की लकड़ियाँ होती है, सागौन, साल, शीशम, महुआ, आंवला, सेलम, सेमल, और ये तमाम सारे चंदन के जो वृक्ष आते हैं, ये सब आपके उसका मतलब पर्णपाती वनों में आएंगे, ठीक है। सदाबहार वनों में आप चले चले जाएंगे तो फिर ये आपके वृक्ष नहीं आएंगे, ठीक है। आप जान लीजिए कि रबर है, सिनकोना है, आबनूस है, महोगनी है, ये तमाम सारे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों के वृक्ष हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा ये इस आधार पे, तो पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा दोस्तों। चलिए आगे प्रश्न पे आते हैं। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में कह रहे हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में किसी अन्य प्रकार के वनाच्छादन की तुलना में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वनों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र आता है। क्या कह रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन आप समझ गए होंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से, तो जल्दी से बताइए जवाब। क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। भारत में किसी अन्य प्रकार के वनाच्छादन की तुलना में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वनों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल आता है, तो ये क्या सही है? जी नहीं, ये सही नहीं है। सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल ये क्या उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के बारे में यहाँ पे कह रहा है, पर्णपाती नहीं सदाबहार वनों के संदर्भ में कहता तो कुछ समझ में आता। यहाँ पे जो कह रहा है उसको अंदर भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्र जो है आर्द्र पर्णपाती वनों का आता है, शुष्क का नहीं आता है दोस्तों। मैंने कहा ना आर्द्र का आता है, शुष्क का नहीं आता, तो साथ ही गलत हो जाएगा आपका। आर्द्र उसका मतलब आर्द्र पर्णपाती वनों का क्षेत्रफल भारत में सबसे ज़्यादा है, जबकि यहाँ पे कह रहे हैं शुष्क पर्णपाती वनों का है, तो गलत हो गया, ठीक है दोस्तों। दूसरे में कह रहे हैं तटीय एवं दलदलीय वन क्षेत्र डेल्टा और एस्चुरी के समीप पाए जाते हैं या सकरी खाड़ियों के आसपास नहीं उगते। जी नहीं, ये गलत हो गया। यहाँ तो पाए जाते हैं आपके, यहाँ तो पाए जाते हैं, लेकिन सकरी खाड़ियों झाड़ियों में भी ये पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। जहाँ दलदली क्षेत्र है, तटीय दलदली क्षेत्र है, वहाँ तो पाए जाते हैं। और साथ ही क्या कह रहा है, तटीय दलदली वन, वन केवल, अच्छा तटीय वन, वन केवल डेल्टा और एस्चुरी में जो कह रहा है ये गलत कह रहा है। सकरी खाड़ियों के आसपास नहीं उगते हैं, जी नहीं, ये सकरी खाड़ियों के आसपास भी उगते हैं, ठीक है। एस्चुरी सकरी खाड़ियाँ यहाँ पर जहाँ जा ज्वार प्रवाल क्षेत्र होते हैं, जहाँ पर भी होंगे दोस्तों, वहाँ पर खाड़ियों वगैरह में भी पाए जाएंगे, तो इस नाते ये गलत हो जा रहा है आपका।
ये भी गलत हो जा रहा है, तो दोनों ऑप्शन गलत होंगे, कोई ऑप्शन सही नहीं है। तो ऑप्शन देखते हैं, कोई नहीं ऑप्शन का दिया हुआ है फोर नंबर पे, यही राइट आंसर होगा। अगला कह रहे हैं भारत में वन आवरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वन आवरण की बात कह रहा है भारत में, इसके संदर्भ में आपको बताना है कि कौन सा क्या है, सही है कि गलत है। कह रहा है लक्षद्वीप में शून्य वन आवरण है, तो ये है, बताइए जल्दी से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मज़ेदार है, मैं अभी जवाब नहीं दूंगा इसका, आप बताइए इसको। कह रहा है दस प्रतिशत से अधिक से कम वन क्षेत्र वाले ज़्यादातर राज्य देश के उत्तर और उत्तर पश्चिम भागों में अवस्थित हैं। यह है। तीसरा कह रहा है जंगली खजूर, खजूर, नीम और कटिबंधीय पर्णपाती वनों में पाई जाने वाली प्रमुख प्रजातियां हैं। क्या कह रहा है, जंगली खजूर, अच्छा पूरा शब्द ये है, जंगली खजूर और नीम, नीम और यहाँ पर शब्द कोई और मतलब नहीं लिखा है इसमें, और कटिबंधीय पर्णपाती नहीं, यहाँ पे खैर होना चाहिए। देखो खैर वगैरह की लकड़ी जो है ना, वो खैर की बात हो रही है। जंगली खजूर, नीम और खैर, और इसके अलावा कटिबंधीय, कौन से कटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय होना चाहिए यहाँ पे, त्रुटि पूर्ण दोस्तों, उष्ण कटिबंधीय, कटिबंधीय, ठीक है। यहाँ पर पर्णपाती वनों में पाई जाने वाली प्रमुख प्रजातियां हैं, ये यहाँ पर जो बात कह दी गई है उस कटिबंधीय पर्णपाती वनों के बारे में कह दिया गया है। ये कटिबंध कहना, पर्णपाती था तो कौन सा पर्णपाती, कटिबंधीय पर्णपाती है, तो निश्चित तौर से उष्ण के बाद पर्णपाती वन होगा या सदाबहार वन होगा। तो यहाँ पर मैंने उष्णकटिबंध इस नाते लगा दिया। शब्द आप सोच रहे हो कैसे सर ने लगा दिया, यहाँ पे पर्णपाती है तो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती ही वन तो होता है, या तो क्या होगा सदाबहार वन होगा, तो इस नाते मैंने इस आधार पर आपको लगा दिया यहाँ पे, ठीक है। तो ये कह रहा है खजूर और नीम को ही आधार ले लीजिए आप, खैर भी होता है। तो ये यहाँ पर पर्णपाती वनों में पाई जाने वाली प्रमुख लकड़ियां हैं, ये गलत है दोस्तों, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पर ये गलत कह रहा है, यहाँ पर ये पाई जाने वाली पर्णपाती वनों की लकड़ियां नहीं हैं। अब चलिए इसकी बात कर लेते हैं। लक्षद्वीप में शून्य वनावरण, जी हाँ जानते हैं, मूंगे से निर्मित ये पूरा द्वीप ही है, तो यहाँ पे वनों का आवरण क्या होगा, कम होगा निश्चित तौर से। और दस प्रतिशत से कम क्षेत्रफल वाले ज़्यादातर राज्य देश के उत्तर पश्चिमी भागों में अवस्थित हैं, बिल्कुल सही है। तो दूसरा आपका जो आपका ऑप्शन है वो भी सही है, पहला दूसरा सही होगा, तीसरा आपका गलत है, ठीक है दोस्तों। तो ये ध्यान थोड़ा सा अपने दिमाग में आपको रखना है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। तो इसका ऑप्शन जो है पहला दूसरे का जो है वो करेक्ट हो जा रहा है आपका, तीसरा ऑप्शन राइट होगा। चलिए अगले प्रश्न पे फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, यदि आप मध्य भारत से होकर यात्रा करते हैं तो आप निम्नलिखित में से, मध्य भारत से यात्रा करते हैं तो निम्नलिखित में से, तो आप निम्नलिखित में से किस, किन पादपों को प्राकृतिक रूप से उगते हुए देखेंगे, किन वृक्षों को आप प्राकृतिक रूप से उगते हुए देखेंगे। तो कह रहा है सागवान, साल है, ओक है, ये वृक्ष बता रहे हैं कि तो क्या क्या सही इसमें होगा ये आपको बताना है।
तो देखिए सागवान के वृक्ष तो दिखेंगे, साल के भी वृक्ष देखेंगे, लेकिन ओक के के बारे में अगर हम बात करें तो ये पर्वतीय वृक्ष है, पर्वतीय पर्वतीय वृक्ष है, ठीक है दोस्तों, पर्वतीय वनों में पाया जाने वाला वृक्ष है और जो कि प्रायः हिमालय में ही पाया जाता है, हिमालय हिमालयी क्षेत्रों में ही पाया जाए पाया जाएगा। तो ओक का वृक्ष नहीं दिखेगा, जैसे देवदार हो गया दोस्तों, देवदार, ठीक है, देवदार हो गया, चिनार हो गया, ठीक है, ये सब अखरोट हो गया, अखरोट अखरोट, ओक हो गया, ये सब कहाँ है, हिमालयी वृक्ष हैं। तो यहाँ पर पहला दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, तीसरा गलत हो जाएगा, क्योंकि यह बात मध्य भारत की कह रहा है, तो पहला दूसरा का ऑप्शन पहले में ही है, तो राइट आंसर हो जाएगा यही दोस्तों। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहे हैं ये आ, वन क्षेत्र के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको, वो कौन सा विचार करना है, कह रहे हैं वन क्षेत्र के बारे में विचार करें, यह राज्य के राजस्व विभाग के आंकड़ों पर आधारित होता है। जी हाँ, राजस्व विभाग के आंकड़ों पर आधारित होता है, जो राजस्व विभाग का आंकड़ा जो कहता है वो बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कह रहा है फिर यह वनों द्वारा आच्छादित होते हैं। वन क्षेत्र के बारे में कह देखिए ध्यान समझिएगा, कह रहा है वन क्षेत्र के बारे में लिखी कथनों कौन सा सही है, यानी वन क्षेत्र के अंतर्गत क्या क्या आता है। तो कह रहा है यह राज्य के राजस्व विभाग द्वारा निर्धारित किया जाता है। जी हाँ, राजस्व के राज्य के राजस्व विभाग द्वारा निर्धारित किया, बिल्कुल सही है। वनों के अंतर्गत आच्छादित क्षेत्र आते हैं। और तीसरा कह रहा है लक्षद्वीप का वन क्षेत्र शून्य है, तो वन क्षेत्र बिल्कुल शून्य है, ये सही है। पहला भी सही कह रहा है वन ये देखिए आपको अच्छा लग रहा होगा, सही लग रहा होगा, लेकिन इसमें कमी क्या है, यह व, यह वनों द्वारा आच्छादित क्षेत्र है। कौन? वन क्षेत्र। देखिए वन क्षेत्र जो होता है ना, सरकार के द्वारा ये घोषित कर दिया जाता है वन क्षेत्र, तो कोई ज़रूरी नहीं कि पूरे क्षेत्र में ही वन ही हो, बहुत सारा क्षेत्र ऐसा होगा जैसे इस क्षेत्र, इन क्षेत्रों में है, कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ नहीं वन है, लेकिन वो वन क्षेत्र घोषित है तो वन क्षेत्र है, तो कोई ज़रूरी नहीं कि आच्छादित हो तो ये गलत हो जाएगा आपका। तो इस हिसाब से पहला और तीसरे का ऑप्शन जो होगा वही करेक्ट होगा। फोर नंबर ऑप्शन आपका पहले और तीसरे का यही राइट आंसर आपका बनेगा दोस्तों, ठीक है। अगले प्रश्न पे आते हैं। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन कह रहे हैं भारतीय वन सर्वेक्षण के संदर्भ में लिखी कथनों पर विचार करें। भारतीय वन सर्वेक्षण के, के बारे में आपको कह रहा है वन सर्वेक्षण, ठीक है, इसकी बात कह रहे हैं फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं। भारतीय वन सर्वेक्षण forest survey survey of India की बात हो रही है। कह रहे हैं इसकी स्थापना राष्ट्रीय कृषि आयोग की सिफारिश से की गई थी। जी हाँ, इसकी सिफारिश राष्ट्रीय कृषि आयोग की सिफारिश के आधार पर ही की गई थी, ठीक है। और इसने अपनी रिपोर्ट 1976 में दिया था, तो बिल्कुल सही बात आपके यहाँ पर लिखी गई है, तो किया गया था। और जो F I F C F I F F S I Forest forest survey of India जो है ये उन्नीस सौ इक्यासी में ही इस्टेब्लिश की गई थी और इसी की सिफारिश पर की गई थी। ये बिल्कुल सही बात कही गई है। उन्नीस सौ इक्यासी में इस्टेब्लिश किया गया था फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया। जी हाँ, ये आपका इस्टेब्लिश किया गया था कब? उन्नीस सौ इक्यासी में किया गया था और राष्ट्रीय कृषि आयोग के सिफारिश के द्वारा ही किया गया था। ये बिल्कुल सही बात कही गई है। और राष्ट्रीय जो आपके राष्ट्रीय कृषि आयोग है इसने अपनी जो सिफारिश की थी उन्नीस सौ छिहत्तर में की थी इन्होंने, ठीक है, अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, उसके आधार पर ही गठन किया गया आगे चल करके फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही बात है। फिर कह रहा है यह प्रतिवर्ष भारत भारत वन स्थिति रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। जी नहीं, देखिए यहाँ पर प्रतिवर्ष कह रहा है ना, प्रति दो वर्ष बाद होता है दोस्तों, तो ये गलत हो जाएगा। फिर कह रहा है यह सैटेलाइट द्वारा प्राप्त डेटा आंकड़ों का विश्लेषण करके देश के वनाच्छादन का मूल्यांकन करता है, बिल्कुल सही है। तो पहला तीसरा का ऑप्शन जो राइट होगा वही सही होगा दोस्तों, दूसरा गलत है दोस्तों। तो पहला तीसरा फोर नंबर ऑप्शन में है, ये करेक्ट हो जाएंगे आपके। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। सेवनटीन नंबर प्रश्न जो है वो क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। वनों के प्रकार कह रहा है संघ राज्य क्षेत्रों में जहां वे पाए जाते हैं उनके बारे में कह रहा है। ठीक, तो चलिए देखते हैं क्या कह रहा है। <clears throat> कह रहे हैं यहाँ पर कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो पाए जाते हैं वो कहाँ पर? अंडमान निकोबार पे। जी हाँ, बिल्कुल सही है। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? इन क्षेत्रों में पाए जाते हैं ना दोस्तों, बिल्कुल है। आर्द्र पर्णपाती वनों के बारे में कह रहा है, जब मध्य भारत के बारे में, मैदानी क्षेत्रों के बारे में कह रहा है तो कह रहा है उड़ीसा यहाँ पर दे रहा है पर्णपाती वनों में, तो जी हाँ बिल्कुल ये भी सही है आपका। उष्णकटिबंधीय कटीले वन कहाँ पाए जाते हैं? अब देखिए उत्तर प्रदेश दे रहा है तो उत्तर प्रदेश देखिए काफ़ी बड़ा प्रदेश है, उसका पश्चिमी हिस्सा जब देखेंगे तो पश्चिमी हिस्से में बहुत सारे क्षेत्र मिलते हैं जहाँ पे वर्षा कम होती है, वहाँ कटीले बुंदेलखंड वगैरह के क्षेत्र में कटीले वृक्ष मिलते हैं वहाँ पे, तो ये भी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो पहला दूसरा तीसरे का ऑप्शन कौन सा है? सभी है, तो सभी सही हो जाएगा, ऑप्शन राइट हो जाएगा आपका, फोर नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा दोस्तों। आइए अगले प्रश्न पे आते हैं। एट्टी नंबर प्रश्न क्या कह रहे हैं आपसे? कह रहे हैं भारत में प्राकृतिक वनस्पतियों के सम, से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर में से कौन से सही नहीं है, ये बताना है आपको। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कौन से सही नहीं है, ये बात आपको ध्यान रखनी है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं। पहले अगर साल आर्द्र पर्णपाती वनों में पाए जाते हैं, ये आपको बताना है कि भारत में प्राकृतिक वनस्पति से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही नहीं है, नहीं बताना है। साल आर्द्र पर्णपाती वनों में पाए जाते हैं, जी हाँ साल आर्द्र पर्णपाती वनों में एक वृक्ष है, बिल्कुल सही है, इसी के बारे में बात हो रही थी ना, चंदन वगैरह के वृक्ष भी इसी की श्रेणी में आते हैं। फिर क्या है, केजुएरिन मुख्यतः तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में पाया जाता है। ठीक है, केजुरिन के बारे में कह रहा है ये मुख्यतः तमिलनाडु के बारे में क्षेत्रों में पाया जाता है। और तीसरा कह रहा है देवदार शंकुधारी वृक्षों की एक प्रजाति है, देवदार जो है शंकुधारी वृक्षों की एक प्रजाति है, तो ये भी सही है, ये भी सही है। फिर कह रहा है सोलह मुख्यतः हिमालय के ऊपरी भागों में पाया जाता है, जी नहीं, सोलह के जो वृक्ष होते हैं, देखिए सोलह का जो वृक्ष होता है ये पाया जाता है आपको पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट वाले क्षेत्रों में, के पर्वतीय ढालों वाले क्षेत्रों में, ठीक है, के पर्वतों ठीक है, पर्वतों पर, ठीक है, पश्चिमी घाट के जो पर्वतीय ढाल हैं या कि ये पर्वतीय के ऊपरी वाले जो हिस्से होते हैं, इसके ऊपर एक घास का मैदान जो होता है ना दोस्तों, ये घास के मैदान वाला क्षेत्र जो होता है ये बहुतायत में फैले हुए मिलते हैं वहाँ पर। और इनके इनके बीच की जो चोटियाँ और प्राचीन अवरुद्ध उसका बंद ये जंगलों से काफ़ी हद तक ढकी रहती हैं दोस्तों, जिन्हें स्थानीय लोग अपने लोकल स्तर पर इसको सोला के नाम से जाना जा, जानते हैं। तो क्या बात बताई मैंने आपको कि पश्चिमी घाट के पर्वतीय पर्वतों के ऊपर घास के मैदान, ठीक है, ऐसे आप समझ लीजिएगा इसको कि पश्चिमी घाट के ऊपर घास, जो पर्वत के ऊपर घास के मैदान जो है, ठीक है, जो आ, जो कह, कह सकते हैं जो प्राचीन चोटियों पर उसका बने जंगलों से ढकी हुई हैं, उसका बने जंगलों से ढकी हुई जो हैं उन वनों को वहाँ पर लोकल स्तर पर, स्थानीय स्तर पर इसको सोला कहा जाता है। और बात जहाँ तक हो रही है कैजुअरिन की, ये देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा आपका। उत्तरी भागों में, हिमालय के उत्तरी भागों में कह रहा है, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पूछा था गलत कौन है, चलिए ठीक है, कैजुअरिन के बारे में थोड़ा सा बता दूँ। कैजुअरिन जो आपका है ये इसकी जो कृषि की शुरुआत इसकी की गई थी उन्नीसवीं शताब्दी के आसपास में इसकी शुरू की गई थी। और ये जो की जाती है ना दोस्तों, ये प्रायद्वीपीय भारत के जो हिस्से हैं ना, प्रायद्वीप में की जाती है। प्रायद्वीप प्रायद्वीप जो है भारत का प्रायद्वीपीय हिस्सा है, प्रायद्वीपीय कह लीजिए इसको, प्रायद्वीपीय भाग जो है वहाँ पर इसकी खेती की जाती है और लगभग डेढ़ लाख हेक्टेयर में इसकी खेती की जाती है। और इसका मूल्य जो कार्य है ना, ईंधन के अलावा इसकी लकड़ी बड़े पैमाने पर कागज़ों के बनाने में, कागज़ जो होते हैं ना, कागज़ के बनाने में प्रयोग की, की जाती है। और इसी से ही साथ ही साथ इसका जो प्रयोग बायोमास और बिजली उत्पादन में भी जो है इसके लिए काफ़ी उपयोग में लाया जाता है और किया जाता है दोस्तों। तो थोड़ा सा बात था कैजुएरिन के बारे में, तो ये आपको मैंने बता दिया। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। 19 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, पर्वतीय वनों के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पे आपको बताना है कि इसमें कौन सा सही है, विचार करना है और फिर आपको बताना है, क्या बताना है इसमें सही कौन से वृक्ष हैं। चलिए ठीक है, तो इसमें बताना है आपको सही कौन से हैं। चलिए आइए देखते हैं दोस्तों। कह रहे हैं पहला, हिमालय के शीतोष्ण शीतोष्ण वनों को सोला कहा जाता है। तो देखिए अभी तो आपको मैंने तुरंत बताया है, तो ये तो बिल्कुल आपका हिमालय के शीतोष्ण वनों को सोला कहा जाता है और आपको बताना है सही है। तो सोलह जो आपका है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या कह रहा था, पहला इसके पहले का क्वेश्चन जो है वो तो हिमालय के ऊपरी भागों में पाया जाता है। सोलह के वृक्षों के बारे में हम लोगों ने देखा था, तो सोलह के जो वृक्ष होते हैं पश्चिमी घाटों में, तो यहाँ पर तो ये नहीं था, यहाँ हिमालय के ऊपरी भागों में कह रहा है यहाँ पर, जो कि गलत हो रहा है यहाँ पर दोस्तों, ठीक है। सोलह के जो वैसे नीलगिरी के वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं, यहाँ पर मैंने बताया ना पश्चिमी घाट पर, तो ये तो गलत था, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है, पर्वतीय वनों के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार करना है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है कि हिमालय हिमालय में शीतोष्ण वनों को सोलह कहा जाता है, तो ये तो बिल्कुल सही नहीं है दोस्तों। हिमालय में ये सोलह कहा जाता है, ये बिल्कुल नहीं सही है, ये गलत है, क्योंकि यहाँ पर आपको नीलगिरी वगैरह के क्षेत्र में जो पश्चिमी घाट का है तो ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है।
नीलगिरी और समशीतोष्ण वनों में पाए जाने वाले वृक्षों को शोला कहा जाता है। तो नीलगिरी और समशीतोष्ण वाले क्षेत्रों में पाया जाता है, ये गलत हो गया, बिल्कुल गलत है। फिर कह रहा है दूसरा आपका चीड़, पाइन, देवदार और सनौबर आदि हिमालय के क्षेत्रों में पाए जाने वाली प्रमुख वनस्पतियां हैं। जी हाँ, ये तो बिल्कुल सही आपका है। फिर कह रहा है काई, लाइकेन, टुंड्रा वनस्पतियों की प्रजातियां हैं, बिल्कुल ये भी सही है। फिर चौथा कह रहा है हिमालय के उत्तरी ढाल की अपेक्षा दक्षिणी ढाल पर ढाल पर वनस्पति घनत्व अधिक है। तो उत्तरी ढाल की अपेक्षा, जी हाँ, दक्षिणी ढाल पर है, बिल्कुल है, जो कि हमारी तरफ का जो हिस्सा बनता है चीन की अपोजिट वाला हिस्सा, यानी कि चीन की तरफ का जो है वहाँ पर वनस्पतियाँ कम है और इधर दक्षिणी वाले ढाल पे अधिक है, तो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर दूसरा, तीसरा और चौथे का ऑप्शन जो है सही होगा, पहला ही केवल गलत था दोस्तों। और चलिए आइए लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है, बीसवें नंबर का क्वेश्चन है। इसमें कह रहे हैं क्या, निम्नलिखित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ठीक है, चलिए विचार करते हैं दोस्तों। निम्नलिखित कथनों पर कह रहे हैं कि मोरिंगा, मोरिंगा एक फलीदार सदापर्णी वन है। मोरिंगा के बारे में कह रहे हैं, एक मोरिंगा जानते हैं आप क्या होता है? सहजन का नाम सुने हैं दोस्तों? सहजन का वृक्ष, फल आपने खाया होगा, सहजन, सहजन, सहजन एक मतलब एक तरह से लोबिया के जैसे ऐसे वृक्ष होते, मतलब जो है उसके तने होते हैं और लोबिया के जैसे, और उसमें से क्या होता है उसको सक करके खाया जाता है, फसल बनती है। और जिन लोगों ने देखा होगा या खाया होगा उनको पता होगा दोस्तों। तो मोरिंग जो है सहजन इसका नाम है, लोकल स्तर पे इसको सहजन कहा जाता है, सहजन का वृक्ष। एक फलीदारी सदापर्णी वन है। तो ये कह रहे हैं कि देखिए सदापर्णी वन के बारे में कह रहे हैं कि सदापर्णी वृक्ष हैं। जी हाँ, सहजन जो सदापर्णी वृक्ष है, ये आपको यहाँ पर आपको बताना है कि सदापर्णी वृक्ष है कि नहीं है ये। तो यहाँ पे क्या कह रहा है क्वेश्चन, सदापर्णी वृक्ष, फलीदार सदापर्णी वृक्ष हैं, मोरिंग कह रहे हैं, मोरिंग एक फलीदार वृक्ष है, एक फलीदार सद नहीं, देखिए गलत यहाँ पे सदा सदापर्णी वृक्ष नहीं है, ये पर्णपाती वृक्ष है दोस्तों। पर्णपाती जो पत्ते गिराता है, पर्णपाती वृक्ष है, ये गलत हो गया, यहाँ गलत हो गया। मोरिंग एक फलीदार सदा सदापर्णी वृक्ष कह रहा है, यानी कि पत्ता लिए रहे हमेशा, नहीं, ये पर्णपाती वृक्ष है दोस्तों, ये गलत है, यहाँ पे स्टेटमेंट ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। और इसके बाद करें इमली का पेड़ दक्षिण अफ्रीका का स्थानीय वृक्ष है, ये दक्षिण एशिया का कह रहा है, दक्षिण एशिया का स्थानीय वृक्ष है, जी नहीं, अफ्रीका का है, ये अफ्रीका का वृक्ष है, ये इसमें कह रहा गलत कह रहा है। और क्या कह रहा है कि स्थानिक वृक्ष है, नहीं नहीं, ये ये बिल्कुल इमली जो है ना, इमली, ये खट्टी मीठी इमली आती है ना दोस्तों, तो इमली जो का जो वृक्ष है ये अफ्रीका का है, अफ्रीका, अफ्रीका का वृक्ष है। और ये जानते हैं कहाँ, उष्णकटिबंधीय जो क्षेत्र है, उष्णकटिबंधीय, उष्ण, उष्ण कटिबंधीय, वृक्ष है, ठीक है, उष्णकटिबंधीय वृक्ष है, तो ये थोड़ा ध्यान रखिए। इमली का पेड़ दक्षिण अफ्रीका का स्थानिक वृक्ष है, ये गलत, दक्षिण एशिया है, सॉरी मैंने अफ्रीका मैं कह रहा हूँ उसको, ये अफ्रीका नहीं एशिया यहाँ लिखा हुआ है, जबकि होना क्या चाहिए अफ्रीका अगर होता, दक्षिण अफ्रीका भी कर दिया होता तो सही हो जाता आपका, ठीक है दोस्तों। इमली का वृक्ष जो है वो अफ्रीका का उष्णकटिबंधीय वृक्ष है, स्थानीय वृक्ष है, तो यहाँ पे कह रहा है कि दक्षिण एशिया का स्थानिक वृक्ष है, ये गलत हो गया। तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल अभी तक गलत हो गए। कह रहा भारत में अधिकांश इमली लघु उत्पादों के रूप में संग्रहित की जाती है, बिल्कुल सही है, भारत में बहुत बड़े पैमाने पर होता है दोस्तों। ये जान लीजिए कि दुनिया की लगभग 80% जो है ना इमली जो है भारत उत्पादित करता है, 80% इमली उत्पादन भारत में करता है, ठीक है दोस्तों, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। दुनिया की लगभग 80% मोरिंग की मांग जो आपूर्ति भारत के द्वारा ही होती है, यानी कि ये, ये, ये कह सकते हैं आप कि जो मोरिंग जो है, दो चीज़ें आप जान लीजिए पहले, चलिए बता देता हूँ। सहजन जो है ना, इसका लगभग 80% उत्पादन जो है भारत के द्वारा किया जाता है, ठीक है। और विश्व की जो मांग है एक तरह से कहिए वो 80% पूरी होती है। भारत में लगभग कह सकते हैं आपकी दुनिया में इसकी आपूर्ति करने वाला जो देश है वो भारत सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और इसका जो भारत में इमली, इमली की बात जहाँ तक है वो लगभग साठ प्रति-, साठ देशों को भारत से जाती है। बहुत बड़े पैमाने पर लगभग करीब में इमली का उत्पादन होता है, लगभग इसी के करीब में इसका भी उत्पादन होता है, यानी कि सहजन और इमली ऐसे कह लीजिए, इमली, सहजन और इमली के उत्पादन में भारत अग्रणी है, ठीक है, अग्रणी है और सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। ये थोड़ा सा आपका बहुत, अ, सटीक जवाब यहाँ पर आपको बन पाएगा। भारत में इमली और बोरिंग के बीज, अ, निर्यात किया जाता है, बिल्कुल सही है, यह भी सही है आपका। चौथ पांचवा कह रहा है मोरिंग और इमली के बीज का उपयोग जैव ईंधन के उत्पादन में किया जाता है, बिल्कुल सही है दोस्तों। तो इस तरह से तीसरा, चौथा और पांचवें का ऑप्शन बिल्कुल सही है, तो दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट यहाँ दे रहा है दोस्तों। जान लीजिए मोरिंग किसे कहते हैं, सहजन को कहा जाता है। और इमली कहाँ का वृक्ष है, ये दक्षिण अफ्रीका यानी अफ्रीका का वृक्ष है और उसका बंधीय वन का वृक्ष है, ठीक है, भारत का नहीं है। भारत में इमली का और सहजन का बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है और सहजन तो समझ लीजिए कि विश्व की लगभग 80% जरूरतों को पूरा करता है भारत, ठीक है दोस्तों। तो ये तो थे आज के, अ, कुछ 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि जो प्राकृतिक वनस्पतियों से संबंधित टॉपिक रहा है आपको काफ़ी हद तक समझ बनाने में आपकी काफ़ी हेल्प किया होगा और एक आपकी ठीक-ठाक समझ बनी होगी दोस्तों। इसी तरह से आप लोग मेहनत और रिवीजन करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए तथ्यों के साथ, नए टॉपिक के साथ, और उम्मीद करता हूँ ये सेगमेंट आपको, अ, जो सीरीज हमारी रही है काफ़ी अच्छी लगी होगी और समझ में भी आपकी एक समझ अच्छी विकसित की होगी। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक दोस्तों अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद।